नमस्कार, Gharelu Upchar में आपका स्वागत है। कहीं भी रहें, खुशहाल रहें। मित्रों, समय के अनुसार कोई भी कार्य करें और ज़्यादा लंबी चौड़ी अगर दोस्ती रखेंगे तो शायद आगे चलकर आप परेशान हो सकते हैं। तो मित्रों, इसीलिए कहा गया है कि समय के साथ मिलकर कार्य करने में सफलता प्राप्त होती है। मित्रों, बहुत से टोटके आपने किए होंगे, किसी भी माध्यम से टोटका को किए होंगे धन के लिए। दुनिया धन के ही पीछे दौड़ती है, धन नहीं तो कुछ नहीं। तो मित्रों, सबसे बड़ी बात है कि धन आने का जरिया होना चाहिए, तभी कोई टोटका प्रयोग देखने में कारगर आपको समझ में आएगा। मित्रों, अगर धन आने का कोई जरिया नहीं, कोई स्रोत नहीं और हजार टोटका कर दिया जाए, फिर कहाँ से धन आएगा? धन आकाश से बरसता नहीं जी। घर में धन आने के लिए कोई स्रोत जरिया चाहिए, तभी उसका आवागमन तेज हो जाता है टोटका प्रयोग से, लेकिन जरिया होना जरूरी है। और यही मेन कारण है कि कुछ लोग टोटके पर टोटके किए जाते हैं, लेकिन पैसा आने का कोई स्रोत नहीं, जो जरिया नहीं। आप आमदनी को बढ़ाने का जरिया करिए, उसको खोजिए, ढूंढिए, करिए, उसके पीछे रहिए, फिर टोटका को करिए, देखिए आपका आमदनी कई गुना तेज हो जाएगा। तो मित्रों, यही सब कारण है कि टोटका विफल होता है। सबसे जरूरी आमदनी का स्रोत जरिया। तो मित्रों, आज हम घर में जोरदार धन आने के लिए और जो जो इच्छा रखेंगे वह पूर्ण होगा, चाहे वह कार्य किसी भी प्रकार का क्यों न हो। और जो कार्य करने के लिए जाएँगे, वह कार्य बनेगा, केवल उसका दर्शन मात्र से ही। तो मित्रों, यह क्या है? सबसे समझने योग्य बात है। तो मित्रों, इसका लाभ देहात के लोग ही उठा सकते हैं। तो मित्रों, यह हल्दी है, पीली वाली हल्दी, इसका खेती देहातों में होता है। तो मित्रों, चलें चलें हम सबसे पहले हल्दी का आपको चित्र दिखा दूँ। तो मित्रों, यह हल्दी है। इस हल्दी में इसके फूल आते हैं मित्रों। फूल भी कई रंग बिरंग के होते हैं, लेकिन सभी पौधे में नहीं आते हैं मित्रों। इसका फूल दुर्लभ है। यह फूल बहुत भाग्यशाली होता है। तो मित्रों, आप अगर देहात में रहते हैं तो जहाँ हल्दी की खेती होती है और जब इसका फूल आने का समय होता है तो उस समय आप उन खेतों के किनारे घूमते रहें। अगर उन खेतों में अगर सफ़ेद रंग का कोई फूल दिखाई दे दिया तो किसी भी दिन को इसको नहीं तोड़ना है मित्रों, या तो सोमवार हो या शुक्रवार हो। तो उस फूल वाले पौधे को ही आपको नीचे से काट कर लाना है और घर लाकर उस सफ़ेद रंग के फूल को धूप दीप दिखाकर और अपने पूजा स्थल में रखें। जब एक दो दिन पूजा पाठ करने के बाद जब थोड़ा हवा लग जाए तो उस फूल को या तो आप पूजा स्थल पर ही रहने दें या अपने कैश बक्स में रखें, तिजोरी में भी रख सकते हैं। तो मित्रों, यह फूल जब तक घर में पड़ा रहेगा, अगर आमदनी का कोई स्रोत है आपके पास तो वह स्रोत आपके लिए बेजोड़ हो जाएगा। आमदनी इतनी तेज हो जाएगी कि आप खुशहाल हो जाएँगे और माँ लक्ष्मी का जोरदार वास होगा। मित्रों, हल्दी ऐसा ही शुभ माना गया है, बिना हल्दी का कोई कार्य नहीं होता।
तो मित्रों, यह हल्दी का फूल जिस घर में रहता है, माँ लक्ष्मी का अस्थाई वास होता है। तो मित्रों, आप इसे ढूंढें और ढूंढ कर लाकर अपने घर में रखें, लेकिन फूल सफ़ेद वाला ही होना चाहिए। तो मित्रों, यह फूल आपको खुशहाल बना देगा। अगर आप चाहते हैं तो इसे प्रत्येक साल बदल भी सकते हैं, क्योंकि ये आसान होता है। देहातों में इसकी बड़ी लंबी चौड़ी खेती होती है। तो मित्रों, आप इसे प्राप्त करें और घर बैठे लाभ को उठा सकते हैं। तो हम इसी तरह से आपको वीडियो देता रहूँगा और आप घर बैठे वीडियो से लाभ को प्राप्त कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही और हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।